आप में से काफी लोग ने glue gun के बार में सुना होगा यह जो product है यह एक तरह से glue gun है लेकिन gun shape का नहीं है काफी compact है metallic finishing के साथ में आता है और काफी effective भी है यह है wow stick glue gun और इस वीडियो में मैं आपको इस product के बार में बताने वाला हूँ और इसके अलावा यह एक और product मेरे पास है यह है buddy यह multifunctional cable stick है यह भी काफी interesting product है तो चलिए इन दोनों products को check करते हैं देखते रहे हैं तो इस वीडियो में मैं आपको इन दो products के बार में बताने वाला हूँ एक तो यह buddy यह cable stick है 9-in-1 multifunctional यह काफी interesting product है लेकिन इसके बार में मैं आपको आगे चलके बताऊंगा फिला इसकी unboxing करते हैं यह है gluer lithium mini hot glue pen wow stick brand का है और यह काफी interesting glue pen है और काफी compact भी है तो चलिए इसकी मैं आपको unboxing करके बताता हूं box में आपको यह दो boxes मिलने वाले हैं इन्हें मैं बहार निकाल देता हूं ले दिजे और साथ में यह user manual दिया हुआ है जिसमें आपको इस product के बारे म इसे use कर सकते हैं फिलाल यह जो box है इसे मैं खोलता हूँ यह थोड़ा सा भारी है वैसे इसके अंदर है यह blue gun यह देखें इस परकार का दिखता है इसकी बॉड़ी है यह metal की बनी हुई है आप feel कर सकते हैं और जो quality है एकदम impressive level की है नीचे बटन दिया हुआ है on off switch दिया यहाँ पर आपको basically जो glue stick है उसे load करना है और फिर इसे push करना है और यह जो भाग है यह इस परकार से निकल जाता है यहाँ पर जो glue है यहाँ से निकलने वाला है गरम होने के बाद तो जो glue है उसे आप use कर सकते हैं और यह इतना messy भी नहीं होता है और काफी easily आप जो glue है इस से इस बटन का उप्यों करके यहां से रिलीज कर पाएंगे काफी कॉम्पाक्ट हैं और काफी एफेक्टिव भी है अब यह जो इसका धकन है अगर आप यहां पर ध्यान से देखें तो इसके अंदर यह देखें तीन गैप्स दिया हुआ है जिसमें आप तीन ग्लू स्टिक्स इसको दाल सकते हैं और यह तरह से मैगनेटिक है इस प्रकार से पक जाता है और आसानी से आप इसे निकाल भी सकते हैं तो यह में प्रोड़क्ट है और यह जो बॉक्स है इसके अंदर कुछ ग्लू स्टिक दिया हुआ है और यह है यह यूस्बी टू टाइप सी केबल अब आप चाहें तो extra glow sticks भी order कर सकते हैं यहाँ पर कुछ white glow sticks दिया हुआ है कुछ colorful glow sticks दिया हुआ है क्योंकि यह जो product है बच्चे भी असानी से यूज कर सकते हैं तो उनके लिए भी यह काफी काम में आ सकता है वैसे अगर आप चाहें तो अलग से इस प्रकार का जो glow stick का packet है इस से आप खरीद सकते हैं जो की खास इस वाउ स्टिक के लिए बना हुआ है यह भी वाउ स्टिक ब्रैंड का ही है यह देखें चुलिए मैं आपको बताता हूं कि यह जो product है से आप किस प्रकार से यूज कर सकते हैं यहाँ पर देखिए on off के लिए बटन दिया हुआ नीचे इ शेए उसयम पर इस प्रकार से प्रकार से ढलना है और थोड़ा सा पुश करना है उपर जो भटन Siya निंगा देता हूं और आप यहां पर ध्यान से Сब्चर्च कर ताओं यहां से जो glue है यह देखें बाहर निकल रहा है यह थोड़ा सा hot glue है यह जो glue है इसे मैं यहां पर यह देखें इस प्रकार से मैंने place कर दिया है और यह जो कागज है इसे चिपकाने की कोशिश करता हूं यह देखें अब यह चिपक गया है तो इस प्रकार से आप बड़ी आसा वहाँ पर आप इसे डाल सकते हैं और चिपका सकते हैं काफी strong bonding देता है और बहुत ही important है कि क्यूंकि जब आप इसे प्रेस करते हैं इसके अंदर already एक stick है तो वह थोड़ा सा half use हो चुका है और देख सकते हैं कि ये वाला जो stick मैंने अभी भी डाला है ये फिलाल तो यूज न पकड़ेंगे आप महसूस कर सकते हैं कि ये hot है वैसे इतना ज्यादा hot नहीं है कि आप चिलाने लगेंगे लिखिन yes ये hot है और दिख सकते हैं कि किस प्रकार से ये जो glue है ये active हो जाता है तो ये देखिए जो मैंने stick किया हुआ है काफी अच्छी तरीके से stick हो चुका है और मुझे काफी दम लगाना पड़ रहा है इसे निकालने के लिए तो ये काफी powerful bonding भी करता है अभी जो glue gun है इसे आप household के लिए भी use कर सकते हैं मान लिजे अगर आपके पास कोई showpiece का item है जो की तूट गया है तो उसे आप असानी से इसका उप्योग करके stick कर सकते हैं technical specifications के बा हैं वैसे जो charging input है यह 5 volts 1 amp तो आप नॉर्मल charger का उप्योग कर सकते हैं इसे charge करने के लिए तो यह जो glue stick है मैंने अभी भी दाला था वो यूज तो नहीं हुआ है क्योंकि इसमें already मैंने जो glue है उसे यूज करना शूर कर दिया था और एक stick already था इसमें जो की काफी हद तक य है इसे off पर रखिए ताकि गलती से यह on ना हो जाए और यह देखें यहां पर जो stick है अगर मुझे फिर से use करना है तो यहां से मैं use कर सकता हूं तीन stick आप यहां पर store कर सकते हैं तो काफी बढ़िया device है और घर में जो glue gun है यह definitely होना चाहिए तो जो glue gun है खास करके बच्च प्राइजिंग बहुत ही बढ़िया है इसका प्राइजिंग है तकरीबन 1400 रुपीज के आसपास सिर्फ यह जो glue gun है इसका वैसे अगर आप यह glue gun खरीदते हैं तो इसके साथ में आपको कुछ glue sticks भी मिलते हैं और अगर आपको अलग से जो glue sticks है उसे खरीदना है जो की packet में आपको बताया था इस वीडियो में वो जो glue stick है उसका प्राइजिंग है तकरीबन 800 रुपीज के आसपास उसमें आपको बहुत ज्यादा sticks मिलने वाला है glue sticks चलिए अब मैं आपको बड़ी product है इसके बारे में बताता हूं यह 9-1 multifunctional cable stick है खास करके storage के लिए यह जो product है काफ आप में attach कर सकते हैं और यह देखिए यह product वैसे इसमें ज्यादा कुछ नहीं है यह basically storage के लिए है लेकिन यहां पर कर सकते हैं इसकी बॉड़ी है यह metal की बनी हुई है और इसे खोलने के लिए आपको यहां से नीचे से push करना है और यह देखिए इस प्रकार से यह खुल जा सकते हैं for example TF card slot दिया हुआ है one two three four और यहां पर five five TF card slot है दो nano sim slots है जहां पर आप जो sim है उसे store कर सकते हैं खास करके अगर आप ज्यादा traveling करते हैं बार बार जो sims है उसे change करते हैं तो यह जो device है काफी काम में आ सकता है या फिर अगर आपके पास कोई ऐसा device है जिसमें आप सब्सक्राइब जयाँ जाधा TF card use करते हैं तो यहां पर आप जो TF card हैसे store कर सकते हैं ऑर बार बार यूस कर सकते हैं तो उसके लिए खास करके यह बनाया हुआ है और यहां पर एक TF card slot दिला हुआ है जिसमें आप जो TF card है उसे दाल सकते हैं और यह जो type C more time मैं मुझे लगता केबल है चोटा सा केबल है जो कि इस प्रकार से टाइप सी टू टाइप सी केबल तो यह काफी हैंडी डिवाइस है और अगर आप यह सोच रहे हैं कि आपके पास में भी आइफोन है तो इसका आप यूज नहीं कर पाएंगे तो मैं आपको बता दूँ यहां पर देखिए और पिन भी दिया हुआ है तो यह काफी हैंडी डिवाइस है और मुझे लगता है कि आपना से काफी लोग शायद से खरीदना चाहेंगे इसका जो प्राइजिंग है यह तकरीबन 1,400 रुपीस के आसपास वैसे जो वीडियो का डिस्क्रिप्शिन है वहां पर जाके आप चेक क जरूर बताईए इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और देखते रहिए